नमस्कार साथियों, एक बार फिर मैं दीपंकर समद्दार, चार्टर्ड अकाउंटेंट, आपका दोस्त और बिजनेस ग्रोथ एसोसिएट। डायरेक्टर बनना है, यस और नो? अरे मूवी वाला नहीं, कंपनी का डायरेक्टर। और कंपनी का डायरेक्टर कोई मूवी के डायरेक्टर से भी ज्यादा पावरफुल हो सकता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर कोई टेक का चांसेस नहीं होता। हमेशा हम लोगों को निर्णय लेकर उसको इंप्लीमेंट करना रहता है और उसमें फायदा नुकसान तुरंत हो सकता है या फिर लंबे समय में भी हो सकता है। दोनों रिस्क किसको लेना पड़ता है? डायरेक्टर को। लेकिन हम लोग को क्या ये पता है कि कौन डायरेक्टर बन सकता है, कौन डायरेक्टर नहीं बन सकता और कितने प्रकार के डायरेक्टर होते हैं? तो दोस्तों, डायरेक्टर बनना है, उसका क्वालिफिकेशन और टाइप्स के बारे में बात करते हैं। तो डायरेक्टर कौन होता है? जिसको अपॉइंट करती है। कौन अपॉइंट करती है? बोर्ड ऑफ डायरेक्टर करती है। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर क्या होता है? जिसमें सारे डायरेक्टर मिलके जो एक बोर्ड होता है, जो कमिटी होती है, उसको हम लोग बोर्ड ऑफ डायरेक्टर बोलते हैं। और उसका रिस्पॉन्सिबिलिटी रहता है, अकेले किसी एक डायरेक्टर की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है कंपनी को चलाना, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कंपनी को चलाना। और इतना ही नहीं, एक और इंपॉर्टेंट चीज है कि कंपनी के बेस्ट इंटरेस्ट में चलाना। इसका मतलब ये कि हमेशा कंपनी के फेवर में निर्णय लेना। कंपनी में डायरेक्टर जो है वो कंपनी के बिहाफ में डिसीजन तो ले सकता है, लेकिन अपने पर्सनल फायदे के लिए कोई भी काम नहीं करना चाहिए। और पब्लिक कंपनी अगर है तो उसमें कम से कम तीन डायरेक्टर होने चाहिए, और प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है जो पब्लिक कंपनी नहीं है तो उसमें दो डायरेक्टर होने चाहिए। और अगर वन पर्सन कंपनी है जिसको ओपीसी बोलते हैं तो उसमें एक डायरेक्टर ही रहने वाला है, राइट। अब appointment of director at general meeting बताते हैं कि जनरल मीटिंग में अपॉइंटमेंट कैसे होता है। जब आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में कुछ नहीं लिखा रहता उस समय जो फर्स्ट डायरेक्टर रहता है उसका अपॉइंटमेंट कहाँ पे होता है? ये सब्सक्राइबर टू मेमोरेंडम जो रहते हैं ना, जिन लोग कंपनी बनाते हैं और मेमोरेंडम में नाम रहता है, उन लोग उस फर्स्ट डायरेक्टर को अपॉइंट कर देते हैं। सेक्शन 152(2 कंपनीज एक्ट 2013 का कहता है कि every director shall be appointed at the general meeting of the company. Her director का अपॉइंटमेंट कहाँ हो सकता है? General meeting of the company, जब तक के एक्ट में स्पेसिफिकली कुछ ना लिखा हो। अच्छा, अब तो ये तो क्लियर हो गया, लेकिन अपॉइंटमेंट का कंडीशन क्या है? सबसे पहला, only an individual natural person can be appointed as a director. किसी दूसरी कंपनी को डायरेक्टर नहीं बना सकते, कोई एक व्यक्ति, नेचुरल व्यक्ति ही डायरेक्टर हो सकता है, right. A person shall not be appointed as a director unless he has an active DIN, director identification number. जिसको भी डायरेक्टर बनना है कंपनी में तो उसका डिन होना ही चाहिए, डायरेक्टर आइडेंटिफिकेशन नंबर जिसको कहते हैं। A person shall obtain a digital signature certificate from certifying authority to be appointed as a director. Digital signature certificate आप सबको पता है कि बिना डिजिटल सिग्नेचर के कोई भी ऑनलाइन फाइलिंग हो नहीं सकता। अगर डायरेक्टर बनना है तो डिजिटल सिग्नेचर सर्टिफिकेट भी चाहिए ही चाहिए। Every person proposed to be appointed as a director shall furnish in DIN and a declaration that he is not disqualified to be appointed. जब भी किसी डायरेक्टर को हम लोग अपॉइंट कर रहे हैं तो उसको एक डिक्लेरेशन भी साइन करना पड़ता है जिसमें ये लिखा रहता है कि वो डिस्क्वालीफाइड नहीं है। और डिस्क्वालिफिकेशन क्या होता है, इसकी अलग से हमारी एक वीडियो है। और एक इंपॉर्टेंट चीज है कि हर डायरेक्टर को कंसेंट देना पड़ेगा DIR 2 में। कंसेंट मतलब कि भाई मैं डायरेक्टर बनने के लिए तैयार हूं। A person shall not be eligible for appointment as a director if he is disqualified under subsection 1। अगर वो सबसेक्शन 1 सेक्शन 164 में डिस्क्वालीफाइड है तो उसको डायरेक्टर अपॉइंटमेंट नहीं होना चाहिए कंपनीज एक्ट 2013 के हिसाब से। और a person shall not hold directorship in more than 20 companies at the same time. 20 company से ज्यादा डायरेक्टर नहीं होना चाहिए। और ये किसको मिलाकर है? अल्टरनेट डायरेक्टरशिप को मिलाकर है। टोटल 20 कंपनी में डायरेक्टर हो सकता है, लेकिन उसमें भी पब्लिक कंपनी का डायरेक्टरशिप 10 कंपनी से ज्यादा नहीं होना चाहिए। अच्छा, ये नियम क्यों बनाया गया? सबसे पहले तो आप समझो कि ये नियम है, राइट। दूसरा चीज ये, इतने सारे कंपनी का डायरेक्टर रहेगा तो कहीं भी जस्टिफाई कर पाएगा क्या? ये किसके इंटरेस्ट में ये वाला रूल बना हुआ है? डायरेक्टर के इंटरेस्ट में। अगर 10 जगह आपने नाम, बहुत सारे जगह पे नाम आपने डाला हुआ है और आपके नाम से कुछ गलत हो जाए, कहीं पर आपने साइन कर दिया, तो फिर परेशानी में कौन आएगा? बिल्कुल सही, आप आने वाले हो, राइट। आगे बढ़ते हैं। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर से पहला क्या हुआ, जनरल मीटिंग से डायरेक्टर बना रहे हैं। अब बोर्ड ऑफ डायरेक्टर अगर डायरेक्टर अपॉइंट करेंगे तो क्या होगा? सबसे पहला इसमें एडिशनल डायरेक्टर होता है सेक्शन 161(1 का। ये क्या होता है, जहां पर आर्टिकल में पावर रहता है कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर अपॉइंट कर सकते हैं एडिशनल डायरेक्टर। तो जो एडिशनल डायरेक्टर का टेन्योर होता है वो एजीएम का डेट या फिर जिस डेट तक एजीएम होना चाहिए केवल वहीं तक का उनका एडिशनल डायरेक्टरशिप वैलिड रहता है। अगर किसी को बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने एडिशनल डायरेक्टर बनाया लेकिन जब एजीएम हुआ उस समय शेयर होल्डर ने रिजेक्ट कर दिया, तो फिर उस व्यक्ति को वापस से एडिशनल डायरेक्टर नहीं बनाना है। अब अगला आता है अल्टरनेट डायरेक्टर सेक्शन 161(2। इसमें बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के पास पावर है कि किसी एक व्यक्ति को अल्टरनेट डायरेक्टर बना सकते हैं सब्जेक्ट टू कंडीशन। उनके पास आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में ये पावर होना चाहिए और रिजोल्यूशन पास होना चाहिए जनरल मीटिंग में इस संबंध में। और एक अल्टरनेट डायरेक्टर किसी दूसरे डायरेक्टर के जगह पे आ सकता है जो 3 महीने से ज्यादा इंडिया से बाहर रहने वाला है, और जैसे ही मेन डायरेक्टर वापस आ जाएगा तो अल्टरनेट डायरेक्टर का जो पावर है वो पावर चला जाने वाला है, राइट। इससे रिलेटेड आपने बाजीगर मूवी देखी होगी जिसमें शाहरुख खान के ससुर जी बाहर चले जाते हैं और शाहरुख खान उस बीच में ही पूरा बिजनेस अपने नाम पे कर लेता है, क्योंकि उस समय पूरा पावर शाहरुख खान के पास होता है। उसमें फिल्म में लैंग्वेज कुछ भी यूज हुआ वो अल्टरनेट डायरेक्टर रहता है उसमें, राइट। अब अगला आता है appointment of nominee director section 161(3। अभी क्या होता है कि अपने बिजनेस में अगर दूसरे लोगों ने पैसा लगाया या दूसरे लोगों का कुछ स्टेक है जो ये चाहते हैं कि इन लोग जो बिजनेस कर रहे हैं उसको हमारे तरफ से एक रिप्रेजेंटेटिव देखे, जैसे बैंक ने लोन दिया कंपनी को, वो चाहते हैं कि मेरा भी एक डायरेक्टर बैठे आपके बोर्ड ऑफ मीटिंग में और वो समझे कि कहीं कुछ गलत तो नहीं हो रहा है क्योंकि हमारा इतना पैसा लोन पे दिया हुआ है। कोई भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हो सकता है, अगर गवर्नमेंट को लग रहा है कि यहाँ पर कुछ गलत काम हो रहा है तो गवर्नमेंट भी अपने तरफ से एक नॉमिनी रख सकता है। बस कंडीशन ये है कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के पास ये पावर होना चाहिए आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में। अगर आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन बोलता है कि ऐसा कर सकते हैं तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर भी ऐसा किसी को नॉमिनी डायरेक्टर अपॉइंट कर सकता। अब अगर किसी डायरेक्टर की डेथ हो जाए या फिर जनरल मीटिंग में अपॉइंट किया गया डायरेक्टर अगर रिजाइन कर दे और अपने पीरियड से पहले रिजाइन कर दे, मतलब जहां पर उनका पीरियड खत्म हो रहा है उससे पहले रिजाइन कर दे, तो बोर्ड के पास ये पावर रहता है कि वो इस कैजुअल वैकेंसी को फिलअप कर सकता है, अपॉइंट कर सकता है। और जिसको अपॉइंट करेंगे उसका टर्म कहां तक रहेगा, वहां तक जहां तक जिस व्यक्ति ने छोड़ा है डायरेक्टरशिप उसका जहां तक वैलिडिटी था वहीं तक इनका वैलिडिटी होगा, राइट। अब डायरेक्टर क्वालिफिकेशन के बारे में आते हैं। क्या कहीं पर कुछ लिखा है कि डायरेक्टर का कितना क्वालिफिकेशन होना चाहिए? नहीं, कहीं पर कुछ भी नहीं लिखा हुआ है। लेकिन सेक्शन 164 ये कहता है कि डिसक्वालिफिकेशन क्या होता है। अगर डिसक्वालिफिकेशन नहीं है तो फिर क्वालिफिकेशन माना जाएगा, क्योंकि कितना पढ़ा लिखा होना चाहिए ये सब कहीं नहीं लिखा है, लेकिन क्या क्या चीजें नहीं होना चाहिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फिट एंड प्रॉपर का क्राइटेरिया डायरेक्टरशिप का मैंने ऑलरेडी अपने पिछले वीडियो में बताया है, जिसमें मैंने एग्जांपल भी दिया हुआ है कि अगर कोई पागल नहीं होना चाहिए या फिर उसके नाम पे कोई केस नहीं होना चाहिए, वो डिफॉल्टर नहीं होना चाहिए, किसी कंपनी का डिपॉजिट वापस नहीं किया वैसे कंपनी का डायरेक्टर नहीं होना चाहिए। इस तरीके से बहुत सारे क्लॉज हैं जो फिट एंड प्रॉपर क्राइटेरिया के लिए इंपॉर्टेंट है, जो मेरे पिछले वीडियो में आए थे, आप लोग जरूर देख सकते हैं। दोस्तों डायरेक्टरशिप का क्राइटेरिया आप लोगों को पता हो तभी किसी कंपनी के अंदर में जाइए और ये रूल्स आप हमेशा सेव कर सकते हैं। वीडियो को शेयर जरूर करिएगा ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों के काम आ सकूं, क्योंकि आप जानते हैं मेरा मिशन है हमेशा आप लोगों की मदद करना और समय पर सारी जानकारी देना। बने रहिएगा मेरे साथ। आपका दिन जबरदस्त और शुभ हो।